Hello friends, welcome to my channel visual art history Mahi S. Friends, जैसा कि मैं आजकल मॉक टेस्ट ले रही हूँ आप लोग का, net jrf के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। और ये क्वेश्चन जो मैं सॉल्व करा रही हूँ ये T G T, P G T, D, D S S B में थोड़े बहुत क्वेश्चंस आते हैं, वेस्टर्न के, के वी में भी एक दो ही आते हैं। तो ज़्यादातर ये T G T, P G T, U P T G T, P G T में आएंगे और आपके राजस्थान rpsc में आते हैं, हरियाणा के एग्ज़ाम में आते हैं, जो finearts के जो भी एग्ज़ाम होते हैं उसमें आते हैं, और एंट्रेंस टेस्ट वगैरह में भी आते हैं। तो ये ट्वेंटी क्वेश्चंस का मॉक टेस्ट है जो कि आप लोग के लिए काफ़ी है, काफ़ी हेल्पफुल होगा। टेन क्वेश्चंस मैं अभी क्वेश्चंस ही पढ़ते हुए जाऊंगी और आप उसको सॉल्व कर लेना। फिर उसके बाद मैं उसको आंसर जब दूंगी तो पूरा डिस्क्रिप्शन में दूंगी, फुल अच्छे से उसका डिटेल भी बताऊंगी और पेंटिंग्स भी आपको शो करती हुई जाऊंगी। ठीक है, तो माइकल एंजेलो ने डेविड की मूर्ति कब बनाई थी? राइट आंसर आपको बताना है 1501 टू 1504 तक या fifteen fourteen zero four to fourteen zero eight तक, ठीक है, 1509 टू 1513 या 16 टू 1604 तक। ठीक है, ये आपको आंसर बताना है। सेकंड क्वेश्चन, पिएता किसके द्वारा बनाई गई मूर्ति है? विंची, गिबर्ती, मोरिनेती या माइकल एंजेलो। पिएता मूर्ति इस समय कहाँ संरक्षित है? Saint Peter's Basilica, Vatican City या लूव्र संग्रहालय में या फ्रांस में या नेशनल गैलरी इटली में। मोसेस नामक मूर्ति किस माध्यम में बनी है? ब्रोंज, कास्ट, मार्बल, बलुआ पत्थर। मोसेस नामक मूर्ति, मोसेस नामक मूर्ति किसने बनाई है? माइकल एंजेलो ने, ब्रॉक ने, राफेल ने, लियोनार्डो दा विंची ने। Question number six, the last judgement किसने चित्रित की है? माइकल एंजेलो ने, ब्रॉक ने, राफेल ने, लियोनार्डो दा विंची ने। फ्रेंड्स, मैं ये देख रही हूँ कि आप लोग कमेंट तो अच्छे से कर रहे हैं, मेरे को कमेंट्स खूब आ रहे हैं मुझे, परंतु किसी ने मॉक टेस्ट का आंसर नहीं बताया मुझे कि मॉक टेस्ट में मेरा कितना आया है। कुछ एक दो लोग बता रहे हैं, जैसे किसी ने बताया था कि मेरे पिछले मॉक टेस्ट में ट्वेल्व क्वेश्चन सही हुए हैं। तो फ्रेंड्स, मॉक टेस्ट भी करिए, आपको हेल्पफुल होगा। मुझे बताइए या ना बताइए, आप खुद करते रहिए, ऑनेस्टली आप करिए, आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा। ये क्वेश्चन जो है मेरे ट्वेंटी, ये काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है, बार बार आपने इसको पढ़ा होगा मेरे ख्याल से। कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो मैं डीप में आपको बता रही हूँ, परंतु कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि आपको पता होगा। तो आप एक बार ज़रूर इसका मॉक टेस्ट करिए। अगर अभी स्टार्ट नहीं किया हो तो फिर से मेरे वीडियो में बैक जाइए और फिर से आप नंबर वाइज करते जाइए। ठीक है, द लास्ट जजमेंट किसने चित्रित किया? Michelangelo, Braque, Raphael, Leonardo da Vinci. Michelangelo किस समय के कलाकार थे? अर्ली रेनेसां के, हाई रेनेसां के, बाइजेंटाइन के या किसी समय के नहीं थे? सिस्टाइन चैपल किस कलाकार के द्वारा बनाई गई थी? माइकल एंजेलो, विंची, राफेल, कोई नहीं। हाई रेनेसां का समय क्या रहा? हाई रेनेसां का समय आप एक बार चेक करिए, इसमें से ए बी सी डी में से क्या है? 1495 या 1500 से 1527 या 1500 टू 1540 या 1400 टू 1450 या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। टेंथ है, मोनालिसा और लास्ट सपर किसकी कृति थी? लियोनार्डो दा विंची की, राफेल की, माइकल एंजेलो की और इनमें से कोई नहीं, ठीक है। Question number ten eleven, Mona Lisa कब बनाई गई थी और उसका माध्यम क्या था? ऑयल ऑन कैनवस 15 टू 1505 ईस्वी तक, वाटर ऑन पेपर 1600 टू 1604 ईस्वी, फ्रेस्को ऑन वॉल 1400 टू 1401 ईस्वी, oil and popular panel 1503 to 1506 ईस्वी तक, ठीक है। Next question number twelve, the last supper कहाँ बनी थी? द लास्ट सपर कहाँ बनी थी? आंसर है इसका objective answer Saint Maria della Grazia Milan Italy में, लूव्र संग्रहालय, नेशनल गैलरी पेरिस, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, क्रूसीफिक्शन कहाँ पर स्थित है? Saint Maria della Grazia Milan Italy, Louvre संग्रहालय, नेशनल गैलरी पेरिस, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। आप आंसर देते हुए जाइएगा। लेडी विद एन एर्मिना, ठीक है, एर्मिना मैं डिटेल में इसका बताऊंगी आंसर देते वक्त कि कलाकार कौन है। Raphael, Leonardo da Vinci, Michelangelo, इनमें से कोई नहीं। फिफ्टीन क्वेश्चन नंबर, हाई रेनेसा कलाकार कौन थे? Raphael, Leonardo da Vinci, Michelangelo या ये सभी, ठीक है। Question number sixteen, school of Athens, school of Athens के कलाकार कौन थे? Raphael, Leonardo da Vinci, Michelangelo या ये सभी। मैरिज ऑफ वर्जिन, वर्जिन का विवाह नामक चित्र किस कलाकार का है? Raphael, Leonardo da Vinci, Michelangelo, ये सभी। क्वेश्चन नंबर एटीन, फर्नारेना नामक चित्र में राफेल ने किस किसे चित्रित किया था? राफेल ने अपनी प्रेमिका को, लियोनार्डो दा ने अपनी प्रेमिका को, माइकल एंजेलो ने अपनी प्रेमिका को या किसी ने नहीं, ठीक है। Madonna, Madonna of the stairs किसकी कृति है? Leonardo da Vinci, Raphael, Michelangelo या किसी की नहीं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, माइकल एंजेलो ने पिएटा में क्या भाव प्रदर्शित किया था? हास्य, उत्साह, करुण, तेज, ठीक है। तो फ्रेंड्स, किसने किसने अपना मॉक टेस्ट कर चुका, ठीक है, तो आपने अगर नहीं किया हो तो आप फिर से कर लो। अब मैं आंसर बताने जा रही हूँ और डिटेल में इसका आंसर बताऊंगी, ठीक है। डेविड नामक मूर्ति किसने बनाई थी? क्वेश्चन था मेरा फर्स्ट, ठीक है। डेविड नामक मूर्ति बनाई थी माइकल एंजेलो ने, जो कि ईयर था 1501 टू 1504। यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है। ये मार्बल स्कल्पचर था। इसका जो सब्जेक्ट था वो बिब्लिकल डेविड था, ठीक है। डायमेंशनल जो था वो 17 फीट और 6.5 फीट था, ठीक है। सेंटीमीटर में 517 सेंटीमीटर और 119 सेंटीमीटर था, ठीक है। तो ये था माइकल एंजेलो का। अब इसमें नेक्स्ट मैं पूछूंगी कि सेकंड क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अब पिएता के एक मूर्ति थी, पिएता किसके द्वारा बनाई गई थी, ठीक है। तो पिएता जो थी वो राइट आंसर इसका डी हो जाएगा, माइकल एंजेलो द्वारा बनाई गई थी, ठीक है। थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, पिएता के बारे में थोड़ा सा मैं बता देती हूँ। 1498 से 1499 में ए वन ईयर में ये बनी थी। ये भी मार्बल पेंटिंग थी, मार्बल मूर्ति थी। Jesus and Mary mother of Jesus दिखाया है यहाँ पर। इसका जो डायमेंशनल था वो 174 सेंटीमीटर 195 सेंटीमीटर था और इंच में अगर देखें तो 68.5 इंच और six seventy six point eight inch था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिएता मूर्ति इस समय कहाँ संरक्षित है? तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, Saint Peter's Basilica Vatican City. मैं इसका आपको डिटेल में जो फिगर है पिएता का वो दिखाऊंगी, जो कि लास्ट क्वेश्चन है उसके साथ मैं इसको बताऊंगी, क्योंकि जो क्वेश्चन है उस हिसाब से मैं उसको दिखा के आपको समझाऊंगी। Next question number four, Moses नामक मूर्ति किस माध्यम में बनी है? मोसेस ब्रोंज, कास्ट, मार्बल, बलुआ पत्थर में। तो मोसेस जो थी वो मार्बल की बनी मूर्ति है। Right answer is C, marble की है। ये है मोसेस माइकल एंजेलो की, जो कि 1513 टू 1515 में बनी थी, ठीक है। मोसेस का आप डिटेल इसको देख सकते हैं। बहुत ही सुंदर पे ये स्कल्पचर था। मार्बल इसका किस तरीके से शाइन कर रहा है आप इसको डिटेल में देख सकते हैं। ये है मोसेस की मूर्ति जो कि मार्बल में बनी थी, ठीक है। इसको बनाया था माइकल एंजेलो ने, ठीक है। आगे बढ़े, नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन था, मोसेस नामक मूर्ति किसने बनाई थी? तो ये मैंने बता ही दिया, माइकल एंजेलो ने बनाई थी। राइट आंसर इसका ए हो जाएगा। सिक्स क्वेश्चन देखते हैं, द लास्ट जजमेंट किसने चित्रित किया था? The last judgement Michelangelo ने चित्रित किया था। इसका भी मैं दिखा सकती हूँ आपको चित्र। ये है द लास्ट जजमेंट का चित्र जो कि माइकल एंजेलो ने बनाई थी 1536 टू 1541। इसको फाइव इयर्स लग गए थे चित्र को बनाने में। और जो चित्र था ये फ्रेस्को था, ठीक है, फ्रेस्को था। ये देख सकते हैं आप, ये वॉल पे बनी है, आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। लास्ट जजमेंट, ठीक है, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन। ये इसका मिडिल पार्ट है जो बीच में था उसमें आप देख सकते हो लास्ट जजमेंट के बीच में ये, ये बीच में जो बना हुआ है यहाँ पे, ये, ये वाला इसने लार्ज में करके दिखाया है, सॉरी, ये इसमें जो बीच में यहाँ पे ये बना हुआ है इसको मैं लार्ज में इसमें दिखाती हूँ नेक्स्ट पिक्चर में। ये रहा, कितना क्लियर फ्रेस्को बना हुआ है, ये माइकल एंजेलो से के द्वारा बनाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंथ मैंने पूछा था, माइकल एंजेलो किस समय के कलाकार थे? Early Renaissance, high Renaissance, Byzantine. इसका राइट आंसर हो जाएगा, right answer is A, early Renaissance. ये तो मेरे ख्याल से सभी को पता होगा। ठीक है, next question number eight, Sistine Chapel किस कलाकार के द्वारा बनाया गया था? सिस्टीन चैपल किस कलाकार के द्वारा बनाया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा माइकल एंजेलो के द्वारा। Right answer is A, Michelangelo. ठीक है, इसका जो डायमेंशनल था सिस्टीन चैपल का, इसका डायमेंशनल था forty metre to forty metre. हाँ, ये फ्रेस्को चित्र था। फ्रेस्को में सिस्टीन चैपल की दीवार में माइकल एंजेलो ने बनाया था। इसको बनाने में इन्हें फोर इयर्स लगातार लग गए थे। 1508 टू 1512 तक इन्होंने बनाया था। हाई रिनेंसन काल के माइकल एंजेलो थे, तो हाई रिनेंसन काल में भी ही सिस्टीन चैपल का निर्माण हुआ था। आप इसका चित्र भी देख सकते हैं। ठीक है, ये है सिस्टीन चैपल की दीवार। ये आप देख सकते हैं सिस्टीन चैपल की दीवार में किस तरीके से माइकल एंजेलो ने ये चित्र बनाया है। कितना खूबसूरत है ये। इसी में लास्ट जजमेंट भी था माइकल एंजेलो का, इसी में ये सिस्टीन चैपल के अंदर ही ये विख्यात है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब हाई रिनेंसा के बारे में पढ़े हैं तो हाई रिनेंसा का हमें टाइम पीरियड भी पता होना चाहिए। ठीक है, तो क्वेश्चन नाइन्थ था हाई रिनेंसा का समय क्या रहा। हाई रिनेंसा का जो समय था वो 1495 टू 1500 से 1527 तक कहा जाता है। ठीक है, ये कहा जाता है कि 1500 से 1527 तक था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। Next question number ten, Mona Lisa तथा लास्ट सपर किसकी कृति थी? I hope ये बहुत ही इजी है। Mona Lisa Leonardo da Vinci, last supper भी उन्हीं का था। राइट आंसर इज ए. ठीक है, लेकिन इसके आगे मैं और भी क्वेश्चन करूंगी मोनालिसा से और लास्ट सपर से। ठीक है, तो मोनालिसा जो चित्र था वो कब बनाया था? नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोनालिसा चित्र कब बनाया गया था और उसका माध्यम क्या था? मोनालिसा जो चित्र था वो 1503 से 1506 में बनाया गया था। ठीक है, और इसका जो माध्यम था वो ऑयल ऑन पॉपुलर पैनल था। Right answer is D, oil on poplar panel 1503 to 1506 ईस्वी तक।
तो ये रहा मोनालिसा का मैं चित्र भी आपको दिखा सकती हूँ। मोनालिसा और लास्ट सपर। लास्ट सपर कहाँ बनी थी? तो लास्ट सपर जो था वो Saint Maria della Grazia Milan Italy में, जो कि फिफ्टींथ सेंचुरी में बनी थी लास्ट सपर। और इसमें Saint Maria della Grazia Milan Italy में ये जो मौजूद है, ये western world's most recognisable painting है ये, ठीक है। इसमें जो काम हुआ था लगभग 1495 टू 96 तक हुआ था, लगभग ये हाई रेनेसा के काल का ही था। ये जो सीन है ये जीसस के लास्ट सपर का है। सपर मीन्स होता है भोज, ठीक है। तो अंतिम भोज इसको हिंदी में कहते हैं, अंतिम भोज का था। उसमें इनके जो बारह अनुयायी थे उनको जीसस ने उस समय कहा था कि कोई एक है जो मुझे धोखा देगा, दे चुका है, उसका इसमें वर्णन हुआ है इस पेंटिंग में, लास्ट सपर में। तो मैं मोनालिसा और लास्ट सपर दोनों चित्र आपको दिखाती हूँ। ये रही मोनालिसा की पेंटिंग जो कि लियोनार्डो दा विंची के द्वारा बनाई गई है, और ये रही लियोनार्डो दा विंची की लास्ट सपर, ठीक है। तो ये Santa Maria della Grazia in Milan में रखी गई है, ठीक है। और इसका जो डायमेंशन है ये 700 सेंटीमीटर टू 280 in in 280 inches to 350 inches है और 700 सेंटीमीटर टू 880 सेंटीमीटर है। आप इसको देख सकते हैं लार्ज करके, जो लास्ट सपर है ये किस तरीके से इन्होंने अपने अनुयायियों को बैठाया है और उन्होंने कहा है कि किसी एक ने मुझे धोखा दिया है। ये सारे जो भी बैठे हुए हैं इनके अनुयायी वो आपस में डिस्कस कर रहे हैं, आपस में वार्तालाप कर रहे हैं और जीसस शांति से शांत मुद्रा में बैठे हैं। इसीलिए इन्होंने लास्ट जजमेंट, लास्ट सपर का ये शीर्षक दिया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने पूछा था क्रूसिफिकेशन। क्रूसिफिक्शन कहाँ पर बनी है? तो ये भी जो क्रूसिफिक्शन है ये भी आपके वहीं पर है जहाँ पर लास्ट सपर है, अपोजिट वॉल में है। Santa Maria della Grazia Milan Italy में ही ये भी स्थित है। लास्ट सपर के अपोजिट वाली वॉल पे ये स्थित है, ठीक है। इसका जो आप देख सकते हो इसका टाइमिंग क्या है, nine fourteen hundred ninety five, opposite opposite to Leonardo's last supper. आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा भी हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन था थर्टीन क्रूसीफिक्शन, जिसके बारे में मैंने बता दिया। इसका ए क्वेश्चन ए आंसर सही होगा, Saint Maria della Grazia, Milan, Italy. याद रख लीजिएगा, ये है क्रूसिफिकेशन और लास्ट सपर दोनों एक ही जगह पे है, एक दोनों दोनों एक दूसरे के अपोजिट वॉल पे स्थित हैं, ठीक है। Lady with an ermine, ermine के कलाकार कौन हैं? Raphael, Leonardo da Vinci, Michelangelo या इनमें से कोई नहीं। तो इसका मैं चित्र दिखाती हूँ आपको पहले। ये है लेडी विद एर्मिनी। एर्मिनी एक तरह का ये जानवर होता है जिसको लेडी ने अपनी गोद में ले रखा है। ये मैं पिक्चर दिखाती हूँ जिससे आपको विजुअलाइज हो जाए और आपको ये चीज़ें रिकॉल करने में याद रहे, ठीक है। तो लेडी विथ आर्मेनी ये हैं लियोनार्डो दा विंची द्वारा बनाई गई है। क्वेश्चन में मैंने पूछा था कि किस कलाकार के द्वारा बनाई गई है, तो लियोनार्डो दा विंची के द्वारा बनाई गई है। इसका ईयर है 1489 टू 1490। वन ईयर में ये क्वेश्चन, ये पेंटिंग कंप्लीट हुई है। इसका मीडियम है oil on walnut panel. Panel पे भी, पैनल पे ये बनी ही है। इसका डायमेंशन है 54 centimetre to 39 centimetre, 21 inches to 15 inches. Inches में देखा जाए तो 21 बाई 15 का है। इसका जो सब्जेक्ट है ये है सेसिलिया गैरले रानी, ठीक है। ये जो लेडी हैं ये सेसिलिया गैरले रानी हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 15, हाई रेनेसा के कलाकार कौन थे? हाई रेनेसा के मुख्य कलाकार कौन कौन से कहे जाते हैं? तो आपके राफेल भी हाई रेनेसा के थे, लियोनार्डो दा विंची भी थे और माइकल एंजेलो भी थे। तो ये सभी राइट आंसर इसका डी हो जाएगा, ये सभी। ये क्वेश्चन मैं इसलिए लाई हूँ कि मैंने राफेल के लिए भी हाई रेनेसा यूज़ किया, लियोनार्डो दा विंची के लिए भी और माइकल एंजेलो के लिए। तो आप लोग को कन्फ्यूज़न ना हो कि हाई रेनेसा क्या है और उसमें ये तीनों कलाकारों के नाम क्यों लिए जा रहे हैं। मैं एक वीडियो लाऊंगी रेनेसा पे, ठीक है। रेनेसा पे भी मैं एक वीडियो बनाने ही जा रही हूँ आप लोग के लिए, तो आप नेक्स्ट वीडियो मेरी देखिएगा और उसका मैं मॉक टेस्ट भी ले लूँगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्कूल ऑफ एथेंस के कलाकार कौन हैं? ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये रिपीटेड है, बहुत बार आए हैं। किसका चित्र है ये? राफेल का। स्कूल ऑफ एथेंस राफेल का चित्र है, राइट आंसर ए। मैं इसका पिक्चर भी आपको ये रहा राफेल का स्कूल ऑफ एथेंस। आप एक बार इसको देखिए, कितना सुंदर पैनल है ये। ये चित्र आप देख के राफेल की कलाकृति के बारे में सोच सकते हैं कि राफेल कितना ग्रेट आर्टिस्ट रहा होगा उस समय का, ठीक है। आप इसको बहुत ही ध्यान से देखिए, स्कूल ऑफ एथेंस राफेल द्वारा निर्मित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन मैंने पूछा था virgin, marriage of virgin, virgin का विवाह नामक चित्र किस कलाकार का है? ये भी है राफेल का ही, ठीक है। आपको मैं एक ही आर्टिस्ट के कई पिक्चर्स बता रही हूँ जो कि बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन में आते हैं, इसलिए आपको याद रखना है। मैरिज ऑफ वर्जिन, वर्जिन का विवाह राफेल का है। मैं इसका भी आपको पिक्चर दिखाती हूँ। ये है राफेल द्वारा बनवाया गया मैरिज ऑफ वर्जिन, ठीक है, मैरिज ऑफ वर्जिन, वर्जिन का विवाह नामक चित्र। आप इसको देखिए, राफेल की कलाकृति के बारे में सोचिए और इनके जो चेहरे के एक्सप्रेशन है आप उसको भी देख सकते हैं इस चित्र में, किस तरीके से चित्र बनाए हैं। भाव देखिए, जो जिस चेहरे का भाव देखिए, शर्माहट है वर्जिन के चेहरे पे, और कुछ लोग यहाँ गार्ड के रूप में खड़े हुए हैं, ये भी आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। ये जो पोप हैं ईसाई पादरी, इनका एक्सप्रेशन देखो। इसी तरीके से बहुत ही सुंदर चित्र है ये मैरिज ऑफ वर्जिन का। मुझे ये डिटेल में दिखाने का बस ये मोटो है कि आप इसको विजुअलाइज करेंगे तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा मैरिज ऑफ वर्जिन राफेल का है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था एटीन, फोर्नारीना नामक चित्र में किसे चित्रित किया था? इसमें आंसर मैंने दिया था राफेल ने अपनी प्रेमिका को चित्रित किया था, लियोनार्डो दा विंची ने अपनी प्रेमिका को, या माइकल एंजेलो ने अपनी प्रेमिका को। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे राफेल की। राफेल की ये पेंटिंग थी, जो फोर्नारीना थी वो राफेल की थी। तो राइट आंसर इसका ए हो जाएगा, राफेल ने अपनी प्रेमिका को इसमें चित्रित किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेडे मैडोना ऑफ स्टेयर्स किसकी कृति थी? मैडोना ऑफ स्टेयर्स ये थी माइकल एंजेलो की, ठीक है। राइट आंसर इसका सी हो जाएगा, माइकल एंजेलो की कृति थी। यह एक रिलीफ वर्क है। रिलीफ वर्क आप समझ रहे होंगे, जो दीवार से आधी उभरी हुई, ना ही ये मूर्ति में आती है ना ही चित्र में आता है। जो दीवार के पैनल पे बनी तो होती है, बट इसके जो फेसेस होते हैं ये बाहर निकले हुए होते हैं। जो लोग जानते होंगे उनको तो पता होगा रिलीफ, बट कुछ लोग नहीं जानते होंगे। तो रिलीफ का मीन्स है कि आपका जो मूर्ति है वो दीवार में हाफ फिक्स्ड है और एक पैनल पे बना है। जैसे मूर्त हो, मूर्ति होती है जो थ्री डायमेंशनल होती है, वो पूरी तरह से आपका रखा हुआ होता है कहीं पे, जिससे उसका बेस बनाना पड़ता है, उसका बैक बनाना पड़ता है, उसके हैंड वगैरह सब कुछ बनाने पड़ते हैं। बट रिलीफ जो चित्र होते हैं, रिलीफ में आपका दीवार से चिपका हुआ थोड़ी-थोड़ी चीज़ें इसमें बाहर निकल के आती हैं, वो होता है रिलीफ। इसका मैं पिक्चर आपको दिखाती हूँ।
ये है मेडोना का ऑफ द स्टेयर्स, ये है रिलीफ वर्क जिसके बारे में मैं बात कर रही थी, ये रिलीफ वर्क है, ठीक है। ये रिलीफ वर्क है जो सैम मार्बल का बना हुआ है, संगमरमर से बना हुआ है। आप इसका स्टोन देख सकते हैं, ये पूरी तरह से मूर्ति की तरह दिखती है, बट रिलीफ मीन्स आधा निकला हुआ आधा उभरा हुआ। इसमें किस तरीके से इन्होंने पर्सपेक्टिव भी दिखाया है, माइकल एंजेलो ने इसमें पर्सपेक्टिव भी दिखाया है। स्टेयर्स के द्वारा इन्होंने दूर की चीज़ें ऊपर चलते हुए दिखाई हैं और इसमें एक पर्सपेक्टिव भी आपको फील होता नज़र आ रहा है। मैडोना अपने बच्चे को फीड करा रही हैं, वो भी दिख रहा है पूरी तरह से। और स्टेयर्स कैसे यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं और कैसे एक एक स्टेयर्स लग रहा है जैसे दूर जा रहा है, तो ये रियल पिक्चर की तरह फील हो रहा है कि सामने किसी चीज़ पे हम को देख रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है लास्ट क्वेश्चन, माइकल एंजेलो ने पिएटा में क्या भाव प्रदर्शित किया है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। पिएटा आप देखेंगे माइकल एंजेलो का पिएटा, आप बिल्कुल उसको देख के भाव भग्न हो जाएंगे कि ये पिएटा इन्होंने किस तरीके से बनाया है। तो इसका जो आंसर होगा सी होगा, करुण से भरा हुआ। मैं इसका चित्र मूर्ति, इसकी मूर्ति का पिक्चर आपको दिखाती हूँ। ये है पिएता का स्कल्पचर, आप देख सकते हो पिएता, माइकल एंजेलो ने पिएता में किस तरीके से एक एक बारीकियां दिखाई है, कैसे यीशु को गोद में मृत लिए हुए वर्जिन मेरी ने कैसे बैठे हुए दिखाया है, कितना शोक है इनके चेहरे पे, कितना करुण भाव है। और यीशु को डेथ दिखाने की कोशिश की है जैसे इनके ज़रिए में कोई जान नहीं है। जिस तरीके से रियलिस्टिक भाव इन्होंने माइक माइकल एंजेलो ने दिखाया है वो आप देख के स्तब्ध रह जाएंगे। किस तरीके से इन्होंने मार, मार्बल में ही कट्स दिखाए हैं, जैसे फील होता है कि ये कपड़े के ही कट्स हैं। तो आप ये विजुअलाइज करके आपको ये चीज़ें भूलेंगी नहीं कभी भी कि पिएता में कौन सा भाव था। पिएता में करुण का भाव था और किसने बनाया था, वो था माइकल एंजेलो ने बनाया था। माइकल एंजेलो हाई रेनेसां के कलाकार थे, ठीक है। तो ये हो गया मेरा ये लास्ट वीडियो। आप मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। अगर पसंद आए तो कमेंट करिए, मैं ऐसी ही वीडियो लाती रहूँगी। Thank you for watching my video. Keep watching, keep learning.